मैं आपकी संडे स्कूल टीचर अंटी समीना हूँ आप सब किसे हैं और मेरा ख्याल है आप सब ने यसु मसि का जी उटना अपने घरों में अपनी मामा पापा के साथ अपने भेहन बैशी के साथ बहुत अच्छा मनाया और बहुत खुशी की खुदा आप सबको भरकत दे आज फिर हम मसी यसु के जी उटने की कहानी को सुनेंगे और भरकत पाएंगे वो जी उटाये याद करो कि जब वो गलीर में था तो उचने तुम से कहा था लुका की अंजीर उसका चौबीसमा बाप और उसकी साथ आएद वहां कुछ यू मरकून है जरूर है कि इबन आदम गुनागारों के हाथ में हवाले किया जाए और मस्लूब हो और तीसरे दें जी उठे आप शुक्रिया में शुक्राइब बच्चो आपके सामने बच्चो ने कलाम मुकद्दस को पढ़ा उसमें से कुछ बाते मैं आपको बताऊंगी लिखा है वो यहां नहीं है बलके जी उठाए मुझे और आपको याद रखना है कि ये सुमसी ने हमारे लिए अपनी जान सलीब पर दी और वो मुर्दों में से जी उठा उसकी कबर खाली है फिर फुरिश्टा ने औरतों से ये भी कहा जरूर है कि इबन आदम गुनागारों के हवाले किया जाए और सलीब पर अपनी जान दे और फिर तीसे दिर मुर्दों में से जी उठे मुझे और आपको ये बात जरूर याद रखनी है कि ये सुमसी ने हम सब की खातर अपनी जान सलीब पर दी और वो जिन्दा है उसकी कबर खाली है आज हम ऐसी ही कहानी में जानेंगे कि किस तरह उन्हों ने ये सुमसी को जाना कि वो जिन्दा है दो आद्मी गाओं की तरफ जा रहे थे वो आपस में बाते करते जा रहे थे कि ये सुमसी को किस तरह से मस्लूप किया गया वो ये सुमसी की बाते ही कर रहे थे कि ये सुमसी भी नजदीक आकर उनके साथ साथ चलने लगे इन आदमियों ने ये सुमसी को ना पैचाना वो तो बाते ही कर रहे थे ये सु के तालुप से ये सुने पूछा तुम क्या बाते करते हो उन में से एक्स ने कहा क्या तु अकेला ही मसाफिर है जिसको मालूम नहीं कि इन दिनों में क्या हुआ है येसु ने उनसे कहा क्या हुआ है उन्होंने कहा येसु नासरी जो काम में और कलाम में कुद्रत वाला नभी था सरदार काहिनों ने और हमारे हाक्मों ने उसको पक्ड़वाया और कतल का हुकम दिया और फिर उसे मस्लूब करवा दिया हम को तो उमीद थी कि इसराइल को अजादी यही दिलवाएगा आज तीन दिन हो गए है हम में से चंद औरतों ने तो हम को हैरान ही कर दिया वो सुब सवेरे कबर पर गई और उनकी मुलाकात एक फृष्ष्टे से हुई फृष्ष्टे ने उनसे कहा तुम यसु को ढूनती हो जो मस्लूब हुआ था वो यहां नहीं है वो अपने कहने के मताबिक जी उठा है फिर हम में से दो शागिद बे कबर पर गए और कबर को खाली पाया फिर यसु ने उनसे कहा आई ना दानो मसी यसु को दुख उठा कर अपने जलाल में दाखिल होना जरूर था फिर यसु ने कलाम मुकदस में लिखी हुई तमाम बातें जो नब्यों की मार्फत कही गई थी उनसे कही इतने में उनका गाउं करीब आ गया और वो जल्दी जल्दी चलने लगे इन आद्वियों ने यसु से कहा यसु मसी मेरबानी करके आप हमारे घर चलें और हमारे साथ खाना खाएं जब यसु मसी उनसे आगे जा रहे थे तो उन्होंने कहा मेरबानी करके आप हमारे साथ चलें आप बहुत शाम होगी आप हमारे साथ खाना खाएं और उन्होंने यसु को मजबूर किया कि यसु उनके साथ जाकर उनके घर खाना काए यसु मसी उनके साथ अंदर गए और उन्होंने यसु के लिए खाना तयार किया और जब खाना खाने लगे तो यसु ने रोटी लेकर बरकत दी और तोड़कर उनको देने लगा बच्चो उसी वक्त उनकी आँके खुल गए और उन्हों ने पैचाना ये तो यसमसी है ये तो यसमसी है और यसमसी वहां से गाइब हो गए यानि चले गए और बच्चो जब उन्होंने यसू को पैचान लिया तो वो तो इतने खुश हुए इतने खुश हुए और फिर कहने लगे जब वो रास्ते में हमसे बाते कर रहा था तो हमारा दिल कितना खुश हो गया था हमारा दिल खुशी से फ़र गया था फिर उन्होंने आपस में कहा चलो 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 चलके शाकिरतों को बताएं कि ये सुमसी जिन्दा है ये सुमसी जिन्दा है और फिर बच्चों वो यरुशलम में उस घर में गए जहां ये सुमसी के शागिर्ट मौजूद थे उन्हों ने ये सुमसी के शागिर्टों को कहा हम जब रामे जा रहे थे प्रेगाओं की तरफ तो हमारे साथ येसु मसी भी चलने लगे येसु मसी ने हमसे बातें की फिर हम येसु को अपने घर ले गए और जब हम रोटी कहने लगे तो येसु ने शुकर किया तो हमने पैचान लिया ये हमारी आँके खूल गए ये तो येसु है और येसु उस वक्त हमारी नजलों से गाइब हो गया उन्होंने का येसु जिन्दा है हमने उसको देखा है येसु जिन्दा है वो उनको बता रहे थे और जब उनसे बाते कर रहे थे तो बच्चो उसी वक्त बिल्कुल मसीव वक्त येसु मसीव उनके पास आकर खड़े हो गए और येसु ने उसे कहा तुम्हारी स्लाम दी हो फिर तो वो सब के सब बहुत गबरा गए येसु ने उसे कहा मेरे हातों को देखो मेरे पाओं को देखो मैं ही हूँ मुझे हात लगा के देखो फिर वो सब के सब खुश हुए येसु ने कहा क्या तुम्हारे पास कुछ खाने को है शागिर्दों ने येसु मसी को मच्छी का एक टुकड़ा दिया और येसु मसी ने उनके सामने खाया फिर येस्व मसी ने उनसे बहुत सारी बातें गी और उनको तुरैक, जबूर और नबियों की सब बातें जो येस्व के बारे में लिगी गई थी एक एक करकर उनको समझाइं और उनका सेहन खुला और वो किलाम मुकद्स की बातों को समझे कि येस्व मसी को दुख उठाकर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना जरूर था बच्चों आपने कलाम मुकद्स में से सची कहानी सुनी और आपको बहुत मज़ा आया और इस कहानी में इन आदमियों ने जो येस्व मसी से मिले थे चार काम की पहला काम वो येस्व मसी से क्या कर रहे थे बाते कर रहे थे ठीक है दूसरा काम उन्होंने येस्व मसी को अपने दिल में ले के आए और अपने घर में भी येस्व को ले के आए अपने घर में लाकर उन्होंने येस्व को खाना किलाया और जब येस्व ने अपना आप उन पर जाहर किया तो फिर वो बैठे नहीं रहे वो अपने पाउं पर चलके जल्दी जल्दी शागिर्टों के पास गए और उनको बताया कि येस्व मसी जिन्दा है और हमने येस्व मसी से क्या की है बाते की है इसी तरह बेटा मुझे और आपको भी चार काम करने है सबसे पहले हमें येस्व मसी को अपने दिल में रखना है और येस्व सो कहना है येस्व मसी तू मेरे दिल में रहे फिर उसको कहना है हमारे घर में येस्व मसी आपके घर में भी आपके साथ रहना चाहता है फिर हमें येस्व मसी से अपने मूँ से बाते करनी है येस्व मसी से बाते करनी है और बाते करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कलाम मुकद्दस को पढ़ें और फिर इसको समझें और इसमें से जो बाते लिखी हैं उसके मतालिक हम बात करें खुदा से हम दूआ करके भी दूआ में भी हम येसु मसी से बात कर सकते हैं और हम दूआ के जरीए भी खुदावन येसु से बात करते हैं जैसे कि उन आदमियों ने किया फिर जब उनको पता चल गया कि यसु जिन्दा है और उसे मुलाकात की तो भागे भागे वो शागिर्दों के पास गए और उनको बताया यसु मसी जिन्दा है हमारे पास भी बहुत सारे ऐसे लोग है जिनको पता नहीं है कि यसु मसी जिन्दा है हमने भी उनके पास जाना है और उनको बताना है कि यसु जिन्दा है पहले तो हमने उनके लिए दूआ करनी है उनके लिए दूआ करनी है फिर हमने उनको बताना है कि यसु ने हमारे लिए अपनी जान सलीब पर दी और वो जिन्दा है और उसकी कबर खाली है और वो आस्मान पर है और वो दुबारा आएगा और मुझे और आपको साथ ले जाएगा इन आदमें की तरह ये बाते हमने अपने प्यारों को बतानी है और हमने सब के बारे में फिकर भी करनी है जैसे इन शागिर्दों ने फिकर की और जाकर शागिर्दों को बताया कि ये सु जिन्दा है तो हमें भी ऐसा करने की जरूरत है तो आओ हम दुआ करें ताकि हम ऐसा कर सकें खुदाॉद खुदा मैं तEMA करती हूं तमाब बच्चों के लिए जिनोंने कलाम मुकदस को सुना है मैं इनके लिए बर्का चाहती हूं जिन्दगी तांदुरस्पी चाहती हूं से चाहती हूं उमर की दराजी चाहती हूँ ये बच्चों के दिल में तू रह इनकी अंदर तू सकूनत कर ये मसी इमान में काइम रहें और मसी की पहचान में बढ़ते जाएं हमेशा खुश रहें तू इनकी मदद कर ये सु मसी के नाम से आमीन मेरी आँखे खो हर परदा हटा अंधेर भगा अपनी रौशनी चम्मों का मेरी आँखे खो हर परदा हटा अंधेर भगा अपनी रौशनी चम्मों का अमा उसका तज रुपा दे वो ही जोश मुझ में जगा अपने हाँ से रौटी देकर मन में चिंगारी लगा मन में चिंगारी लगा मेरी आँखे खो हर परदा हटा में चिंगारी लगारी यद देकर नहाँ से जोशनी भगा and be में चिंगा ग्से रौटी तूटी यादरी लगाण ब़िए लगारी लगारी वोशनी अपने में परदा है